Hey guys, what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of 11th of September 2020। तो गाइस आज है तारीख 11 सितंबर 2020 और है फ्राइडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. तो गाइज डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और आप देख सकते हैं ये हाईलाइटेड न्यूज़पेपर चाहिए, द हिंदू न्यूज़पेपर चाहिए, तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav IAS Academy. As you can see guys, आप लोगों को यहाँ पर ये चैनल दिख रहा होगा, नहीं मिलता है कोई बात नहीं, जो चैनल का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करके आप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइज यहाँ पर चैनल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आप देख सकते हैं डेली बेसिस पे आपको द हिंदू न्यूज़पेपर के ऊपर बेस्ड सारे डिजिटल नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो आज 11 तारीख है तो इसके नोट्स प्रोवाइड कर दिए गए हैं। जैसे आज हमारे न्यूज़पेपर में आईसीएमआर के बारे में है तो उसका बैकग्राउंड एनालिसिस आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है, कॉन्टेक्स्ट, टर्म्स, फैक्ट्स, ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर मिल जाती हैं। तो गाइज जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लो। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबा देना। नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, ठीक है, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लेना। बेल आइकन इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि डेली आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। चलो स्टार्ट करते हैं डिस्कशन पेज नंबर वन के ऊपर। पेज नंबर वन के ऊपर आते हैं। यहाँ पर सबसे पहला आर्टिकल आपको ये दिख रहा होगा, ये आर्टिकल क्या कहता है, वही जो कि हमारा आजकल डेली बेसिस पे आ रहा है। पेगोंग सो लेक के ऊपर अभी क्या हो गया, इंडिया और चाइना के बीच में, दोनों के ट्रूप्स के बीच में, आर्मी सोल्जर्स के बीच में फायरिंग देखने को मिली हम लोगों को। तो अब इस आर्टिकल में ऐसा बोला गया कि जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने ये कंफर्म करा कि जो ये फायरिंग है पेगोंग सो लेक पे जो फायरिंग देखी गई है अभी कुछ दिन पहले, इससे पहले भी हुई थी, लेकिन हम लोगों को पता ही नहीं अभी तक, है ना। इससे पहले भी हुई थी, ऑफिशियल्स ने कंफर्म कर लिया है। वो डेट है हमारी थर्टीएथ ऑफ अगस्त, यानी कि फायरिंग पहले तीस अगस्त को भी हो चुकी है, जो हमारा अभी अगस्त निकला है, उसके बाद अभी हमने रिसेंटली देखी है, ठीक है। तो आप ये मतलब ऑफिशियल ने कंफर्म करा है, article is not so important, बस जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो क्या है हमारा पेगोंग सो लेक। ये पेगोंग सो लेक क्या है, ठीक है, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पर ये एलएसी क्या है, एलएसी, एलएसी भी बहुत ज़्यादा वर्ड यूज़ हो रहा है, तो एलएसी क्या है इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। चलो फिर सबसे पहले हम लोग देखें पेगोंग सो लेक है क्या। देखो पेगोंग सो लेक हमारी जो है, आप देख सकते हो ये इसका सिग्निफिकेंस क्या क्या है। ये एक long narrow deep landlock lake है। लैंडलॉक यानी कि चारों तरफ से लैंड से कवर होगी, ठीक है, लैंड के बीच में आप बिल्कुल लैंड लॉक कहा गया है, यानी कि हर तरफ से ये जो लैंड से कवर होगी। तो जैसे आप देख सकते हो ये हमारी पेगोंग सो लेक, ठीक है। और इंडिया का मैप में हम देखेंगे जम्मू और कश्मीर वाला एरिया यहाँ पर है और एक छोटा सा रेड कलर का डॉट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर हमारी ये पेगोंग सो लेक है, ठीक है।
और यहाँ पर ये आप देख सकते हो, ये जो हमारा एक पॉइंट दे रखा है, ये हमारा क्लैश पॉइंट है। यहाँ पर फायरिंग देखी गई है इंडिया और चाइना के बीच में। और याद रखना एल ए सी, वो एल ए सी कर रहा हूँ सॉरी, जो ये हमारी पेगोंगसो लेक है इसका आधा हिस्सा जो है हमारा इंडिया में होता है, आ, इंडिया में है, और आधा हिस्सा जो है इसका हमारा चाइना में है। ये चीज़ भी याद रखना, ठीक है। उसके बाद और क्या क्या सिग्निफिकेंस है, चलो उसको भी देख लेते हैं। तो हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे एक लैंडलॉक है, लैंडलॉक लेक है, 135 किलोमीटर है, जिसमें आप देखोगे ये जो शेप है इसका बूमरैंग शेप है। बूमरैंग मतलब आपको पता होगा इस तरीके से लकड़ी का हमारा एक बूमरैंग होता है। आपको याद होगा कि जब आप कार्टून वगैरह देखते होंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको पता होगा। इसे हम लोग फेंक फेंकते हैं तो घूम के वापस आ जाता है ना। तो इस तरीके की शेप की हमारी ये लेक है, बूमरैंग शेप की। क्वेश्चन आए, पूछा जाए एल ए सी की, वो L A C, L A C नाम याद आ रहा है यार, पेगोंगसो लेक की शेप क्या है, वो है हमारी बूमरैंग। ओके, उसके बाद ये इसमें जो पानी है, ये जो हमारी एल ए सी लेक है इसके अंदर जो पानी है वो ब्रैकिश वाटर पाया जाता है। ब्रैकिश यानी सॉल्टी वाटर, नमकीन पानी हम लोगों को इसमें मिलता है। और ठंडियों के टाइम पे जो ये पानी है इस, इस रिवर का, वो बिल्कुल पूरी तरह से, पूरी तरह से फ्रीज हो जाता है। ठंडियों के टाइम में पूरी तरह से जम जाता है। आपको पता होगा जम्मू कश्मीर में कितनी ठंड रहती है, अगर आप जून में भी जाओगे तो भी वहाँ पे इतनी ठंड रहती है। तो विंटर्स के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा ठंड रहती है। तो जो लेक है ये पूरी की पूरी जम जाती है बर्फ़ की तरह, बिल्कुल एकदम बर्फ़ की तरह हो जाती है। तो जिसके ऊपर आप आइस स्केटिंग कर सकते हो, पोलो वगैरह भी खेल सकते हो, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पे हमने पेगोंगसो लेक के बारे में सारी चीज़ें कवर कर ली। अब काफ़ी ज़्यादा नाम है L A C, L A C, L A C. L A C की फुल फॉर्म क्या है? Line of actual control. अब ये एल ए सी का एक्चुअली मतलब है डिमार्केशन। डिमार्केशन मतलब समझ लो फिक्सेशन, ठीक है, यानी कि एक फिक्स पॉइंट है जो कि सेपरेट कर देता है इंडिया और चाइना की टेरिटरीज़ को, ठीक है। इंडिया की और चाइना की टेरिटरी को जो सेपरेट कर देता है, और ये हमारा एल ए सी कहलाता है। और आप देखोगे जो ये एल ए सी है इंडिया की साइड में 3488 किलोमीटर का है, ठीक है, 3488 किलोमीटर लॉन्ग एल ए सी है इंडिया की साइड से, और चाइना की साइड से है 2000 किलोमीटर लॉन्ग यहाँ पर ये चाइना की साइड से एल ए सी है। तो याद रखना 2000 किलोमीटर चाइना की साइड है एल ए सी, और इंडिया की साइड कितना है 3488 किलोमीटर। तीन सेक्टर्स में डिवाइड करा हुआ है ये जो एल ए सी हमारा तीन सेक्टर में बटा हुआ है। आप देखोगे एक तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की साइड में है, ठीक है, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की साइड में है, उसके बाद यहाँ पर एक हमारा इस साइड में है, और उसके बाद अक्साई चीन। अरुणाचल प्रदेश की साइड में एक मिडिल सेक्टर है और एक लद्दाख में। और जो हमारा अभी जो इशू चल रहा है वो कहाँ पर चल रहा है, लद्दाख में। यहाँ पर आपको इसमें सारी क्लियर चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये हमारा जो है इंडिया का मैप है। एक सेकेंड में एक मिनट इसे ड्रॉ कर दूँ।
तो ये हमारा इंडिया का मैप हो गया। एक हमारी एल यहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, और दूसरी एल हमारी यहाँ पर है, ठीक है, और उसके बाद एक एल हमारी ये है अक्साई चीन पर। और तो फिर अभी जो इशू चल रहा है, अभी जो यहाँ पर डिस्प्यूट चल रहा है, बॉर्डर डिस्प्यूट इंडिया चाइना के साथ, वो यहाँ पर भी चलता है, यहाँ पे भी चलता है, लेकिन आज के टाइम पे, आज के टाइम पे कहाँ पे चल रहा है? अक्साई चीन पे। दैट मीन्स यहाँ पर जो है आज के टाइम पर इंडिया चाइना के बीच में जो है इशू चल रहा है। ओके, एल को भी कवर किया। अब यहाँ पर इस तरीके से कवर करना है आपको कि इंपॉर्टेंट चीज़ को निकाल के अपने एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से उसको पढ़ना है, ना कि सारे आर्टिकल्स कवर करना है, क्योंकि आर्टिकल सभी के लिए लिखे गए हैं, ना कि यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए लिखे गए हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट, नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला देखें तो जयशंकर प्रसाद जी हमारे एक्सटर्नल अफेयर और चाइनीज़ के फॉरेन मिनिस्टर कौन, वांग यी, इन दोनों के बीच में मीटिंग हुई, फेस टू फेस मीटिंग हुई, ठीक है, फेस टू फेस मीटिंग हुई, मॉस्को में इन दोनों की मीटिंग हुई और मीटिंग होने के बाद भी अभी यहाँ पर कोई सॉल्यूशन नहीं निकल के आया है, ऐसा आर्टिकल में बोला गया है। आप देखोगे मीटिंग क्यों हुई, मीटिंग इसलिए हुई क्योंकि एलएसी पर इंडिया चाइना के बीच में, दोनों के बीच में, आर्मी सोल्जर्स के बीच में फायरिंग देखी गई और वो फायरिंग 45 साल बाद इस तरीके से गोली चलाई गई है इन दोनों बॉर्डर्स के बीच में, ऐसा भी बोला गया। तो ये काफ़ी चिंता वाली बात थी। इसके बीच में फिर इसको देखते हुए दोनों के बीच में मीटिंग हुई। अब मीटिंग हुई तो मीटिंग का भी यहाँ पे अभी कोई फल या फिर आप कह सकते हो कोई कंक्लूजन नहीं निकल कर आया है, इस आर्टिकल में ये बोला गया है। ओके, नाउ ये वाला आर्टिकल आप देख सकते हैं। इस वाले आर्टिकल में क्या बात करी जा रही है, जो राफेल्स हैं, राफेल जेट आपको पता ही होगा, एक गेम चेंजर है, ऐसा हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने बोला है, ठीक है। एक गेम चेंजर क्यों हो सकता है, क्योंकि अभी आप देखोगे हमारी सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी ज़्यादा, अभी जो एक तो बात देखो, इंडिया का अभी नेबर, जितनी भी इंडिया की नेबर कंट्रीज़ हैं, इंडिया की नेबर कंट्रीज से अभी रिलेशंस इतने अच्छे नहीं हैं। बांग्लादेश, उससे भी रिलेशंस अभी बहुत ज़्यादा ख़राब है इंडिया के, ठीक है, क्योंकि अभी C A A, citizenship amendment act, N R C वगैरह की वजह से। उसके बाद पाकिस्तान से कभी रिलेशन सही थे ही नहीं, चाइना से भी रिलेशंस हमारे बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। तो एक तरीके से इंडिया को अपनी सिक्योरिटी की भी ज़रूरत है। तो इंडिया की सिक्योरिटी को देखते हुए, बॉर्डर सिक्योरिटी को देखते हुए ये इंपॉर्टेंट स्टेप है और एक बहुत अच्छा स्टेप है कि हमने रफाल इंट्रोड्यूस करे अपने इंडिया में, ऐसा हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा यहाँ पे बोला गया। नाउ अब इस आर्टिकल में एक और चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है कि आप रफाल के बारे में पता कर लें, क्योंकि रफाल में, रफाल से क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर रफाल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, रफाल जेट्स बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। तो फिर इसी वजह से मैंने ऐसा थंबनेल भी बनाया था, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है रफाल जेट। तो आप ये देखोगे ये इसके स्पेसिफिकेशंस, ये मैंने एक अलग तरीके से जो है ये आप देखोगे इंडियन एक्सप्रेस से ये जो निकाला हुआ है पिक्चर, मैटर नहीं करता कि द हिंदू या हो कुछ भी हो, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको एक क्वालिटी मटेरियल मिले। तो यहाँ पे ये मैंने इंडियन एक्सप्रेस से निकाला है। इसमें देखोगे जो रफाल की स्पेसिफिकेशंस है वो क्या क्या है। आप ओवरऑल इसका वेट देखोगे, ओवरऑल जो इसका हमारा वेट है वो है 24.5 टन्स मैक्सिमम वेट 24.5 टन्स का इसका वेट है। एक्सटर्नल लोड 9.5 टन्स है। और आप देखोगे जो इसके विंग स्पैन है, यानी कि जो इसका विंग का एरिया है, ठीक है, जिसे आप लोग पंख कह सकते हो, इसका विंग का एरिया है वो है 10.90 मीटर के इसके विंग्स हैं। लेंथ कितनी है इसकी, वो है हमारी 15.30 मीटर। और रेंज कितनी है, अ, 3700 एंड किलोमीटर। उसके बाद सर्विस सीलिंग्स और ये सारी चीज़ें, टॉप स्पीड कितनी है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दी गई हैं। आप जाके टेलीग्राम पर ये सारी चीज़ें ले सकते हैं, ठीक है। तो ये जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था रफाल के बारे में, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है रफाल्स हमारे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट जो ये वाला आर्टिकल है, ये वाला आर्टिकल किस चीज़ के बारे में है कि जो frame rules for disposal of cigarettes butts, यानी कि एनजीटी, हमारा एनजीटी जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बॉडी है, एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, मैं अभी बात करेंगे इसके बारे में भी। तो इसने क्या बोला कि जो सिगरेट्स होते हैं, जो लोग स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट्स की बट्स होती हैं, जो पीछे छोटे से एक सिगरेट छूट जाती है ना, तो उसको ऐसे ही डाल देते हैं, वो एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरा है, इंजूरियस है एनवायरनमेंट के लिए। तो उसको, उसके डिस्पोजल के लिए, उस सिगरेट की बट्स के डिस्पोजल के लिए हम लोगों को कुछ रूल्स वगैरह फ्रेम करने पड़ेंगे। ऐसा हमारे एनजीटी ने बोला कि भैया इसका भी कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि ये भी एनवायरनमेंट के लिए ख़तरा है। और आपको पता है स्मोकिंग का यहाँ पर अभी समझ लो बहुत ही ज़्यादा, चाहे छोटे उम्र का बच्चा हो बड़े उम्र का बच्चा हो, आज के टाइम पे इंडिया में बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, स्मोकिंग बहुत ज़्यादा होती है। और उसके बाद देखोगे तो फिर जो ये बर्ड्स वगैरह हैं ऐसे फेंक दिए जाते हैं और वो एनवायरनमेंट को ख-, और एनवायरनमेंट के लिए इंजीरियस हो जाते हैं। तो उसके लिए हमारा एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने बोला कि इसके लिए भी कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा ये नहीं बताया गया अभी, ठीक है, आर्टिकल में आप खुद पढ़ लोगे, न्यूज़पेपर आपके पास आएगा। क्या, क्या करना चाहिए ये नहीं बताया गया, ये बताएगा कि इसके लिए भी कुछ करना चाहिए, ठीक है। और आगे अब जो न्यूज़ आएगी वो इस चीज़ के ऊपर आएगी, तो आगे हम लोग वी विल डिस्कस, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, तो इसको भी हम लोग हैंड टू हैंड कवर करते हैं। तो जो हमारा एनजीटी है, general studies paper 2, general studies paper 3 के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और उसमें यूपीएससी की तरफ से कौन सा टॉपिक दिया हुआ है, conservation tribunal and statutory bodies. उसके बाद देखें तो ये एनजीटी है क्या, ये हमारी एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है जो कि सेटअप करी गई थी अंडर एनजीटी एक्ट 2010। 2010 का एक एक्ट पास करा गया था, उसके थ्रू यहाँ पर हमने ये बॉडी, अ, बनाई थी एनजीटी, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे इसका काम क्या है, इस बॉडी का काम है जित-, अ, जितने भी यहाँ पे एनवायरमेंटल इश्यूज होते हैं उनको, उनसे जो है टैकल आउट करना, उनसे निपटना, और एक तरीके से हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का काम है हमारे एनजीटी का। उसके बाद देखोगे जो ये with the establishment of NGT, यानी कि एनजीटी जब इंडिया ने एस्टेब्लिश करा 2010 में, ठीक है, अभी मैंने आपको बताया 2010 के एक्ट के थ्रू जो है एनजीटी को एस्टेब्लिश करा गया।
तो इंडिया ऐसी तीसरी कंट्री थी, थर्ड कंट्री थी पूरे वर्ल्ड में जिसने ऐसी कोई बॉडी बनाई थी जो कि एनवायरनमेंट के लिए काम करती है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए काम करती है। उससे पहले एक ऑस्ट्रेलिया था, न्यूजीलैंड था जिसने ऐसी बॉडी बनाई थी, और इंडिया जो है 2010 में थर्ड ऐसी कंट्री थी जिसने यहाँ पर ऐसा स्टेप उठाया था। ओके, एनजीटी यहाँ पे एनजीटी के बारे में बात करें तो इसकी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? Headquarter is the most important thing of the bodies. यहाँ पे किसी भी बॉडी का हेडक्वार्टर करना बिल्कुल ना भूलें आप, क्योंकि जो एग्जाम में क्वेश्चंस बहुत आते हैं हेडक्वार्टर से, बहुत ज़्यादा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखो, बहुत क्वेश्चन पूछते हैं। तो एनजीटी का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इसके कुछ ब्रांचेस हैं, फाइव ब्रांचेस हैं। देखोगे आप भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई में यहाँ पर इसके जो ब्रांचेस हैं, ठीक है, फाइव नहीं है, सॉरी फोर ब्रांचेस हैं। ये न्यू दिल्ली को मैंने खुद मिला के सब मिला के पाँच बता दिए थे। ओके, आज मैंने आपके लिए कोई क्वेश्चन नहीं रखा, मैंने कहा चलो रोज़ पूछ रहा हूँ, बच्चे रोज़ जवाब दे रहे हैं, तो आज छोड़ो, आज नहीं पूछ रहा है, आज मतलब वरना तो मैं आपसे एनजीटी के बारे में पूछ लेता, ठीक है। और इस आर्टिकल में यहाँ पर देखें एक ईडी के बारे में जिक्र हुआ हुआ है, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ईडी क्या है हमारे लिए आपको पता है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट आप सबको पता होगा क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा आंसर दिए हैं। आज मैंने इस वजह से कुछ नहीं पूछा आपसे, मैंने सोचा आज आप लोग आराम करो, आप मत बताओ, आज मैं बताता हूँ सारी चीज़ें, ठीक है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में बात करें तो ये एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है, यानी कि जो लॉ वगैरह, जो कानून वगैरह है उसको लागू करने के लिए यहाँ पे हमारी बॉडी बनाई गई। उसके बाद ये कौन से क्राइम्स है, यानी कि कौन से अपराध के लिए ये काम करती है, इकोनॉमिक क्राइम्स, ठीक है। जो भी इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं इंडिया में उन सबसे, उन सबको देखती है कहाँ कहाँ क्राइम्स हो रहे हैं। उसके बाद देखोगे इसमें जो ऑफिसर्स हैं वो Indian revenue service, Indian revenue service IRS, Indian corporate law service, Indian police service, Indian administrative means IAS, जिसके लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो, तो ये सारी सर्विस वाले ऑफिसर्स भी इसके अंडर में आते हैं, याद रखना, ठीक है। तो काम क्या है इसका, जितने भी इकोनॉमिक क्राइम्स हैं उनको टैकल आउट करना, उनको हैंडल करना। नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग, पेज नंबर टू पे हमने कंप्लीट करा, पेज नंबर थ्री के ऊपर आए। पेज नंबर थ्री पे हमारे लिए कोई आर्टिकल नहीं है। पेज नंबर फोर के ऊपर एक आर्टिकल है, ये देखोगे आप पेज नंबर फोर के ऊपर आर्टिकल क्या बोलता है, N H R C. N H R C means national human right commission. इसने अपडेट किया, क्यों अपडेट किया, क्यों अप-, यहाँ पे अपडेट करने की बात क्यों करी गई, क्योंकि जो हमारा सी ए ए है, सी ए ए क्या है हमारा, आपको पता है क्या है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। तो इसमें क्या बात हो रही है कि कुछ पांच लोग होंगे, पांच लोग यहाँ पे सी ए के अगेंस्ट थे, ठीक है, तो उनकी डेथ वगैरह हुई, तो उसको देखते हुए यहाँ पे एन एच आर सी के बारे में बात करी गई है। आर्टिकल फिलहाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो हमारे लिए एन एच आर सी।
National human right commission, और जहाँ जो कि एक, एक इंपॉर्टेंट नहीं कह सकते आप, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एनएचआरसी के बारे में बात करें तो ये जो इंडिया की बॉडी है ये एक स्टैट्यूटरी पब्लिक बॉडी है जो कि कॉन्स्टिट्यूट करी गई थी, बनाई गई थी 12 अक्टूबर 1993 वो, ठीक है। किसके अंडर में? Protection of human rights ordinance of 28 September 1993 के लिए यहाँ पर इस बॉडी को जो है कॉन्स्टिट्यूट करा गया, बनाया गया। यानी कि नाम से ही समझ में आ रहा होगा ह्यूमन राइट्स, तो फिर ह्यूमन राइट्स के प्रोटेक्ट, को प्रोटेक्ट करने के लिए बॉडी काम करती होगी, यानी कि जो हमारे हक हैं, हमारे राइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए बॉडी काम करती है। और कैसे हक हैं हमारे? राइट टू लाइफ हो गया, right to liberty, right to equality, right to dignity, ठीक है, ये सारे राइट्स हैं हमारे, और हम इस राइट्स को अच्छी तरीके से जो है जी सकें तो इसको प्रोटेक्ट करती है हमारी कौन सी बॉडी? एनएचआरसी। ओके, बस उसके बाद यहाँ पर हम लोग कुछ और चीज़ें जाने एनएचआरसी के बारे में। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जैसे मैंने बताया हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट चीज़ है। एनएचआरसी का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। ओके, उसके बाद अभी जिसके जस्टिस चेयरमैन कौन है? एच एल दत्तू इसके अभी चेयरमैन है। चलो एनएचआरसी के बारे में भी आज हम लोगों ने कवर करा। आगे बढ़ते हैं हम लोग पेज नंबर फाइव के ऊपर हमारे लिए कोई आर्टिकल नहीं है। पेज नंबर सिक्स के ऊपर आते हैं, दैट इज editorial. Editorial होता है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, ठीक है। लेकिन आज के एडिटोरियल में दम नहीं है, आज ना ही इस पेपर पे एडिटोरियल कोई इंपॉर्टेंट है, ना ही इस पेज पे कोई इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, ठीक है। एक यहाँ पर आप देख सकते हो ये एडिटोरियल है, तो ये इतना बकवास लिखा गया है कि कुछ पूछो मत। ये आपके यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। हालांकि टाइटल इसका अच्छा लग रहा है कि जो एग्रीकल्चर है उसको रिवाइव कैसे करा जाए, लेकिन यहाँ पर कोई इस आर्टिकल में कुछ बातें नहीं करी गई हैं। आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ डेटा, सिर्फ और सिर्फ डेटा, और डेटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि इस वाली क्रॉप का, इस वाली फसल का इत-, इतने परसेंट ग्रो हुई है, इस वाली परसेंट, ये वाली, ये वाली फसल इतने परसेंट ग्रो हुई है, तो भाई ये नहीं करना, ठीक है, ये नहीं पूछता यूपीएससी। तो फिर आज के लिए हमारे एडिटोरियल्स में इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आई नहीं है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल आई नहीं है। तो अभी हम लोग पहले देख लेते हैं इस आर्टिकल में एक्चुअली में बोला क्या गया है। ये एग्रीकल्चर रिवाइवल के बारे में बोला गया है। इसमें आर्टिकल में बोला गया कि जो हमारी एग्रीकल्चर है, कृषि क्षेत्र है, वो पहले से, पहले से मतलब कि आप टू थाउ-, टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी ले लो और अब 2021 में, तो पहले के मुताबिक डाउन हो गया है, ठीक है। जो कृषि एरिया है, हमारा कृषि क्षेत्र है, वो डाउन हो गया है पहले से, तो उसको हमें रिवाइव करना पड़ेगा, उसको वापस उठाना पड़ेगा, रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे, उसको वापस जो है हमें रिवाइव करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग को काफ़ी सारे स्टेप्स उठा सकते हैं, जैसे कि गवर्नमेंट स्कीम्स पास कर सकती है, गवर्नमेंट जो है अपनी स्कीम्स वगैरह ला सकती है, क्योंकि ये काम हम तो कर नहीं सकते, ये काम जो है सरकार के हाथ में है, तो फिर ये गवर्नमेंट को करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को जो स्कीम्स वगैरह लाने पड़ेंगे और पैसा लगाना पड़ेगा, ठीक है। जब तक पैसा नहीं लगाएगा गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जो है पैसा मनी जो है स्पेंड नहीं करेगा अपने एग्रीकल्चर सेक्टर में, तब तक कुछ नहीं होगा, क्योंकि agriculture sector is based on the money, ठीक है। तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को स्टेप उठाना ही पड़ेगा। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यही थी, बस क्या थी यहाँ पर, जो एग्रीकल्चर है वो इंडिया ग्रॉस वैल्यू एडेड में यानी कि जीवीए में, इंडिया की जीवीए में कंट्रीब्यूट करता है only fifteen percent, only fifteen percent. Even if agriculture grows by four percent is likely to contribute zero point six percent. तो आप देख सकते हो कि जो इंडिया का ग्रॉस वैल्यू एडिशन है, यानी कि टोटल, एक टोटल पूरे इंडिया का एक टोटल हम लोग वैल्यू एडेड निकालें तो फिर उसमें सिर्फ और सिर्फ हमारे एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन कितना, fifteen percent, that is much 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 lower, बहुत ज़्यादा कम है। तो उसको उठाने के लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को स्कीम्स लानी पड़ेंगी जैसे मैंने बताया, और वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी होंगी, कहीं ना कहीं तो लिखा ही होगा। जी हाँ, गवर्नमेंट को अपनी स्ट्रेटेजी में लाना पड़ेगा, गवर्नमेंट को इन्वेस्ट करना पड़ेगा एग्री-, एग्रीकल्चर में, और गवर्नमेंट को स्कीम्स वगैरह लानी पड़ेंगी। ये सारी चीज़ें लास्ट में बोली गई हैं बस। और ये आर्टिकल इतना ही था और यहीं तक ही ख़त्म है आर्टिकल। ओके, नाउ ये वाला आर्टिकल को देखें हम लोग, ये बोला जा रहा है सुशांत सिंह केस के बारे में। अब ये जो अब डेथ कब हुई थी सुशांत सिंह की, शायद ये चौदह जून के आसपास हुई थी, चौदह जून को ही हुई थी, है ना। फिर उसके बाद से चौदह, चौदह जून के बाद से जो है मीडिया अभी तक इसी केस को कवर कर रही है। आज तारीख कितनी हो गई है, आज हो गई है एलेवेंथ ऑफ सितंबर। आज तक मीडिया यही केस दिखा रही है, इसी केस को लेकर बात हो रही है। फिर उसके बाद रिया चक्रवर्ती आ गई न्यूज़ में, वो उसके बारे में न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा आने लगा। अब आप देखोगे एनसीबी ने उनको किडनैप कर लिया, वो ज़्यादा न्यूज़ में आने लगा। तो गाइज़ यहाँ पे बोला जा रहा है मीडिया ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे इसको कवरेज कर दिया है और इंडिया में इतनी सारी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही है। इंडिया जो है चालीस, जो है चालीस लाख केस क्रॉस कर चुका। अब आप न्यूज़ चैनल खोल लो, कहीं भी कोरोना वायरस के बारे में कोई बात हो ही नहीं रही होगी। हालांकि पहले जो है इसकी इसी चीज़ के बारे में बात हो रही थी, कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन, लेकिन अब कहीं भी बात नहीं हो रही होगी। हर जगह एस एस आर के केस के बारे में यहाँ पर बात होती हुई दिखाई देगी आपको। तो इंडिया जो है चालीस लाख केस क्रॉस कर चुका है और जीडीपी इतनी ज़्यादा डाउन हो चुकी है। अभी आपने रिसेंटली दो तीन दिन पहले देखा होगा या चार पाँच दिन पहले अभी एक इशू भी चल रहा था जो है एसएससी रेलवे वाला, है ना। तो ये सारी चीज़ें दिखाने के बजाय इंडिया वो मीडिया जो है वो वहीं लगा पड़ा है। एसएसआर वाला केस जो है वो अभी तक जो है लागू कर रखा है, वही जो है केस यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो गाइज़ उससे आगे बढ़ना पड़ेगा मीडिया को और कुछ हट के आप करना पड़ेगा, टाइम है, क्योंकि इंडिया और ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है, तो फिर मीडिया को वो दिखाना चाहिए, ना कि जो है हमारा ये केस। ओके, चलो फिर इस आर्टिकल में यही था, आगे बढ़ते हैं हम लोग। एडिटोरियल आज हमारे बड़े जल्दी ख़त्म हो गए। पेज नंबर एट पर आते हैं, ठीक है। पेज नंबर एट पे हमारे लिए कौन सा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है? नथिंग इज़ इंपॉर्टेंट, यहाँ पे भी हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। पेज नंबर नाइन के ऊपर यहाँ ये एक आर्टिकल है, ये भी एक अच्छा आर्टिकल है। इसमें क्या बोला गया है, जो गोल्डन टेम्पल है उसको F C R A registration दे दिया गया है। अब यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चन उठता है, ये F C R A registration क्या है? अभी हमने परसों डिस्कस किया है इसे। आपको याद होगा कि जो एन जी ओज़ हैं, एन जी ओज़ के लिए एफ सी आर ए चाहिए, है ना।
कुछ यहाँ पर बोला गया था कि कुछ एन जी ओज़ हैं जिनके पास जो है एफ सी आर ए था, ये रजिस्ट्रेशन लाइसेंस था, लेकिन फिर कुछ गलत तरीके से अमाउंट आ रहा था, है ना, तो फिर उसके वजह से जो है उनको बंद करने की बात करी गई थी। हमने अभी परसों ये आर्टिकल कवर किया था। लेकिन आज आर्टिकल में क्या बोला गया है, जो गोल्डन टेम्पल है, गोल्डन टेम्पल को एक रजिस्ट्रेशन दे दिया गया है और उस रजिस्ट्रेशन का नाम है हमारा foreign contribution regulation act F C R A. इसमें क्या होता है कि अगर आपको ये एक्ट मिल जाता है, ये आपका इस टाइप का लाइसेंस मिल जाता है, तो आपको फॉरेन की तरफ से फंड प्रोवाइड करा जाता है, नहीं फॉरेन फंड आपको प्रोवाइड करा जाता है। तो चलो मैं टेलीग्राम पर आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ इसके बारे में। एक आध चीज़ ये इंपॉर्टेंट है इसके बारे में। तो जो ये एफ सी आर है, ये जनरल स्टडीज़ पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ एंड इंटरवेंशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें हम देखें जो जो F C R A act है ये दो हज़ार दस में लाया गया और काम क्या है इसका कि जो हमारा फॉरेन है, फॉरेन फंड आता है हमारे इस लाइसेंस के थ्रू, ठीक है, कि अगर ये जो हमारा एक्ट है किसी चीज़ के ऊपर, जैसे कि एन जी ओज़ के लिए रजिस्टर करा जाता है, कुछ टेम्पल्स वगैरह हो गए उनके लिए रजिस्टर करा जाता है, तो अगर ये रजिस्टर करा जाता है, अगर ये रजिस्टर्ड इसके इस, इस रेगुलेशन एक्ट के अंदर कोई भी चीज़ अगर रजिस्टर्ड हो गई तो जो फॉरेन फंड आता है उस, उसका जो कंट्रीब्यूशन है वो इस प्लेस के लिए करा जाता है। ओके, सिंपल है। अंडर दिस एक्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको रिक्वायरमेंट रहती है कि वो रजिस्टर करे अपने आप को हर पाँच साल में, यानी कि जैसे कि अब यहाँ पर हमारा गोल्डन टेम्पल को रजिस्टर हो गया है एफ सी आर ए के अंडर में, तो गोल्डन टेम्पल को हर पाँच साल में जो है रजिस्टर करना पड़ेगा ताकि वो अमाउंट को जो फॉरेन फंड है उसको अवेल कर सके और अपने लिए जो है लगा सके फॉरेन फंड को। ओके, बस इतना ही था। आगे बढ़ते हैं हम लोग पेज नंबर टेन के ऊपर। पेज नंबर टेन पे आता है ये वाला आर्टिकल, ये हमने कल भी कवर करा था, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि पुणे में है, तो इसके बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले हम देखें तो इसने जो है सारे जो ट्रायल्स चल रहे थे वैक्सीन के उसको रोक दिया है, पॉज कर दिया है। और ख़ासकर हमने कल ही एक न्यूज़ पढ़ी थी और आज की न्यूज़ पढ़ी है, तो देखो दोनों में डिफरेंस कितना आ गया। कल हमने पढ़ा था अस्ट्राजेनेका जो वैक्सीन है जो कि फेज़ थ्री ट्रायल में आ चुकी है, ठीक है, और अस्ट्राजेनेका ये वैक्सीन काफ़ी इफेक्टिव मानी जा रही है, लेकिन इसके ऊपर भी ट्रायल रोक दिया गया है। ट्रायल क्यों रोक दिया? क्योंकि कुछ हेल्थ कंसर्न्स, कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम्स देखी गई हैं, कुछ सिम्टम्स वगैरह, तो फिर उसको देखते हुए इसको रोक दिया गया है, ठीक है। यानी कि कुछ अभी इसके एडवर्स सिम्टम्स हैं, कुछ इसके गलत प्रभाव भी पड़ सकता है, ठीक है, इसका, इस वैक्सीन का। दैट इज़ वाई अभी जो ट्रायल्स वगैरह वो रोक दिए गए हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए क्या है यहाँ पर, S I I serum institute of India, चलो इसको भी कवर कर लेते हैं हम लोग हाथों हाथी। अब जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है ये एक मैन्युफैक्चरर है, ये मैन्युफैक्चरिंग करता है, बनाता है क्या, इम्यूनोबायोलॉजिकल ड्रग्स, ये मेडिसिन्स वगैरह बनाता है, उसमें वैक्सीन्स भी इंक्लूड है, यानी कि वैक्सीन बनाता है इंडिया में। और ये जो फाउंड करा गया था, ये हमारा Serum Institute of India found करा गया था साइरस पूनावाला के द्वारा 1966 में। और जो ये पर्सनैलिटी है साइरस पूनावाला, आपको पता होगा रिसेंटली news में थे और news ने क्या कवरेज करा था, एक डेटा आया था, डेटा ने बताया कि जो ये पर्सनैलिटी है ये काफ़ी तेज़ी से रिचेस्ट पर्सन बनते जा रहे हैं, यानी कि जो इन-, इनकी इनकम है बहुत तेज़ी से जो है वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की, तो ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट वैक्सीन मेकर है, यानी कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा वैक्सीन बनाती है। अप्रॉक्स जो है 1.3 बिलियन वैक्सीन हर साल जो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो 1.3 बिलियन वैक्सीन के डोजेस बेचता है, प्रोड्यूस करता है और बेचता है। तो आप समझ सकते हैं जो इंडिया में एक सबसे बड़ी बॉडी है जो कि सबसे ज़्यादा वैक्सीन बनाती है। ओके, तो अभी हम लोग देखें ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की तरफ से ही मैंने उनके वेबसाइट से निकाला हुआ है। तो एक यहाँ पे प्राइवेट लिमिटेड है, इंडस्ट्री कौन सी है, फार्मास्यूटि-, फार्मास्यूटिकल वैक्सीन्स की है। फाउंडर कौन है, किन्होंने इसे फाउंड करा है इस बॉडी को, साइरस, अ, साइरस एस पूनावाला ने इसे फाइंड करा गया है। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपके लिए वो है यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पुणे, महाराष्ट्र, इंडिया में जो है इसका हेडक्वार्टर है और पूरी दुनिया में जो है ये सर्व करता है। तो याद रखना ये एक इम्पॉर्टेंट बॉडी आपके लिए भी हो जाती है। ओके, बढ़ते हैं आगे। उसके बाद जो है नेक्स्ट आर्टिकल आपको ये दिख रहा होगा इंडिया और जापान के बारे में। इंडिया जापान ने लॉजिस्टिक्स एग्रीमेंट को साइन करा है, ठीक है। अब लॉजिस्टिक्स एग्रीमेंट क्या होता है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, यानी कि इंडिया की आर्म्ड फोर्सेस हैं और जापान की आर्म्ड फोर्सेस हैं, दोनों कोऑर्डिनेट करेंगी, दोनों साथ में ही सर्विस करेंगे, दोनों साथ में सप्लाई करेंगे, ठीक है। दोनों कोऑर्डिनेट होके, दोनों एकजुट होके काम करेंगी। That is a great idea. Okay, उसके बाद हम लोग चलते हैं आगे। आगे जाने की ज़रूरत है ही नहीं क्योंकि यहाँ पे न्यूज़पेपर ख़त्म हो गया। तो गाइज आज का हमने कंप्लीट कर लिया है The Hindu Newspaper का एनालिसिस। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन ज़रूर दबा देना ताकि आपको डेली जो है नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और टेलीग्राम का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिस्क्रिप्शन में से क्लिक करके जाके आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं और मुझसे इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.